हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। चलिए आज सीखते हैं कि Microsoft Windows Server 8 के ऊपर हम IP Address कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं और साथ ही इस कंप्यूटर को रीनेम कैसे करते हैं। तो इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए मैं अपने windows server 8 के ऊपर बैठा हुआ हूं और आपको जैसे कि पहले ही पर पता होगा कि ये डेवलपर प्रीव्यू है और डेवलपर प्रीव्यू डेवलपर्स के लिए होता है। हम इसको जस्ट ही यूज़ करके देख रहे हैं। उसके बाद ये सर्वर यूज़र्स के लिए भी अवेलेबल होगा और यूज़र्स इसको टेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस सर्वर को रीनेम करते हैं और इसके ऊपर हम IP Address को कॉन्फ़िगर करते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ से देखिए सर्वर मैनेजर को ओपन कर रहा हूँ और सर्वर मैनेजर मेरा ओपन हो रहा है। तो देखिए सर्वर मैनेजर का डैशबोर्ड आपके सामने आ गया, जहाँ से आप ऐड रोल्स कर सकते हैं और दूसरे सर्वर्स को इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे वर्चुअलाइजेशन और क्लाउड कंप्यूटिंग के ऊपर microsoft ज़्यादा एम्फेसाइज कर रहा है server 8 में, और आप एक सर्वर का ग्रुप भी क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी हमारा एम जो है वो इस कंप्यूटर को रीनेम करना और इसके ऊपर स्टैटिक IP Address को कॉन्फ़िगर करना है। तो इसके लिए मैं यहाँ से लोकल सर्वर को क्लिक करता हूँ और लोकल सर्वर क्लिक करने के बाद तो देखिए यहाँ पे इसका नाम कुछ हमसे इसने के नाम नहीं पूछा था installation प्रोसेस के दौरान, तो एक अपने आप से इसने नाम इसको दे दिया और ये वर्क ग्रुप में अभी कोई डोमेन नहीं बना है। तो चलिए इसको रीनेम करते हैं। तो मैं इसको यहाँ से क्लिक करता हूँ तो आप देखिएगा यहाँ पे हमारी सिस्टम प्रॉपर्टीज़ आ रही हैं और सिस्टम प्रॉपर्टीज़ में देखिए यहाँ पे ऑप्शन है चेंज, तो हम चेंज पे क्लिक करते हैं और इस कंप्यूटर का नाम कुछ भी लिख देते हैं। मान लीजिए कि सर्वर 1 और इसका नाम हम दे देते हैं DC1। Okay press करते हैं तो चेंजेस इफेक्ट में आ रहे हैं। आपको कह रहा है कि आपको कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना पड़ेगा नेम चेंज करने के बाद। ओके किया हमने, क्लोज प्रेस किया। आपको ऑप्शन दे रहा है अभी रीस्टार्ट करने के, हम इसको रीस्टार्ट लेटर करते हैं। तो इस तरीके से हमने कंप्यूटर को यहाँ से रीनेम कर लिया और ये रीनेम हमारा इफेक्टिव होगा जब हम इस कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लेंगे। लेकिन उससे पहले देखिए यहाँ से हम IP Address को भी चेंज कर लेते हैं। तो IP Address के लिए मैं इसको यहाँ से क्लिक करता हूँ और देखिए मेरे पास network कनेक्शंस मेरे आ गए जो बाय डिफ़ॉल्ट होते हैं control panel, network and internet और network कनेक्शंस में। मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ और आपको डिटेल्स में जरा दिखा दूँ, इसको एक IP Address मिला हुआ है डायनामिकली और अब हम इसके ऊपर स्टैटिक IP Address configure करना चाहते हैं। तो उसके लिए मैं प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ से TCP/IP V4 के ऊपर क्लिक करता हूँ। इनफैक्ट डबल क्लिक मैंने किया और यहाँ से यूज़ द फॉलोइंग एड्रेस, तो कुछ भी इसके ऊपर IP Address डाल देता हूँ। तो कुछ भी इसके ऊपर IP Address डाल देता हूँ। मान लीजिए ten dot ten dot ten dot five हम इसका IP Address डालते हैं। डिफ़ॉल्ट मास्क आ गया, इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। हम इसका मास्क देते हैं two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot zero और गेटवे में जो भी आप गेटवे रखना चाहें वो गेटवे रख सकते हैं और जो भी आप डीएनएस सर्वर आप रखना चाहें वो आप अपना डीएनएस सर्वर दे सकते हैं। तो मैं कोई डीएनएस सर्वर एंटर नहीं कर रहा हूँ। अगर हम इसके ऊपर डोमेन active directory इंस्टॉल करेंगे तो ये भी खुद ही डीएनएस सर्वर की तरह एक्ट करने लग जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको लोकल एड्रेस दे दिया। ओके प्रेस किया, ओके प्रेस किया और अब मैं आपको डिटेल्स में दिखाता हूँ। मेरे वाला एड्रेस यहाँ आ गया है जो स्टैटिकली हमने असाइन किया है। क्लोज करते हैं, अगेन क्लोज करते हैं और अब हम इस सिस्टम को रीस्टार्ट कर देते हैं। और रीस्टार्ट करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका कंप्यूटर नेम चेंज हुआ है कि नहीं। तो मैं कंप्यूटर को रीस्टार्ट करता हूँ और जब तक ये रीस्टार्ट होता है उतनी देर के लिए वीडियो को पॉज करता हूँ। तो देखिए सर्वर मेरा रीस्टार्ट हो गया है और इसके बाद मैं यहाँ से कंट्रोल ऑल्ट और डिलीट को प्रेस करता हूँ और अपना पासवर्ड एंटर करता हूँ। तो सर्वर रीस्टार्ट होने के बाद आपका डेस्कटॉप आपको दिख रहा है। सर्वर मैनेजर को हम क्लिक करते हैं और सर्वर मैनेजर ओपन होने के बाद लोकल सर्वर पे हम जाते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने जो कंप्यूटर का नाम चेंज किया था वो नाम यहाँ आपको दिखाई दे रहा है सर्वर वन डी सी वन, और जो IP address में हमने स्टैटिकली कॉन्फ़िगर किया था I P V four address वो भी आपको दिख रहा है। तो इस वीडियो में हमने windows server 8 के ऊपर स्टैटिक IP address configure करने का मेथड सीखा और साथ ही साथ कंप्यूटर को रीनेम करने का मेथड भी सीखा। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.